Hello everyone, once again very welcome back to an video. So आप सभी का सबसे बिगेस्ट एंड रेगुलर यार जो है डाउट ये रहा कि आखिरकार भैया हमारा जो JoSAA Counselling कब से स्टार्ट होगा, किस डेट से हमारा JoSAA Counselling स्टार्ट होगा, इसके बारे में जो है पूरा डिटेल में इन्फॉर्मेशन मैं देने वाला हूँ JoSAA 2023 Counselling के बारे में। इससे पहले यार आप सभी का जो सबसे यार बेसब्री से इंतजार था कि भैया आखिरकार आप जो है अपना Counselling कब तक जो है लॉन्च करेंगे, तो फाइनली यार मैंने जो अपना Counselling लॉन्च कर दिया है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो JoSAA Counselling 2023 IIT, NIT, IIIT, GFTI and state government college आपको भी पता है पार्टिसिपेट करती है JoSAA Counselling में, है ना। फीचर्स यार सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा, उसके बाद फिर यार डिटेल में बात करूँगा किस डेट से आपका जो है JoSAA Counselling स्टार्ट होगा, है ना। तो सबसे पहले यार देखो आपको Counselling Support till Admission तक यार सारा Counselling Support आपको मिलता रहेगा, one to one Counselling Support आपको मिलेगा। You will get deserving college based on your rank, आपके Rank के बेसिस पे जो सबसे बेस्ट से बेस्ट कॉलेज होगा, जो सबसे टॉप कॉलेज होगा, जो बेस्ट आपका जो ब्रांच होगा वो आपको मिल रहा होगा। Choice Filling का जो है कॉलेजेस का एक जो है लिस्ट ही आपको पीडीएफ पूरा सेंड किया जाएगा कि आपके Rank के बेसिस पे कौन कौन से कॉलेजेस को आपको चॉइस फिल करना है, किस तरीके से आपको Choice Filling करना चाहिए। IIT, NIT, IIIT, GFTI, state government colleges के बारे में आपका अगर जो कम Rank रहता है तो आपके Rank के बेसिस पे स्टेट गवर्नमेंट कॉलेज कौन कौन से आपको मिल रहे होंगे। साथ साथ यार बहुत सारे स्टूडेंट जो है Private Colleges के लिए जो है आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए हो रहा होता है, तो इससे रिलेटेड आपको इन्फॉर्मेशन मिल रहा होगा। Unlimited Call Support आपको मिल रहा होगा ट्वेंटी फोर इंटू सेवन यार आपको मेरा पर्सनल जो है WhatsApp number and calling number आपको मिल रहा होगा, वहां पे आप लोग ट्वेंटी फोर इंटू सेवन कभी भी आप मेरे से बात कर सकते हो, कुछ भी डाउट रहा तो। Live session for guidance of counselling rules by step by step, इस तरीके से यार मैं जो है एक लाइव सेशन होगा जिसमें कि पूरा Counselling का जो JoSAA Counselling के Registration से लेकर के College Admission तक सारा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप में पूरा जो है डिटेल में डिस्कस करूंगा, है ना। एंड एक स्पेशल व्हाट्सअप ग्रुप जिसमें कि आपको सारा डिटेल्स College Admission तक सारा जो है डिटेल्स सारा जो है आपका वहां पे बातचीत होता रहेगा। एंड, एंड एक स्पेशल व्हाट्सअप ग्रुप में क्रिएट करूंगा जहां पे कि आप लोग सभी ज्वाइन हो जाएंगे, है ना। उस व्हाट्सअप ग्रुप में सिर्फ और सिर्फ जो लोग, अ, इस Counselling में ज्वाइन करेंगे उसी को, है ना। एंड, एंड इसके साथ साथ एंड इसके साथ साथ यहाँ पे एक स्पेशल व्हाट्सअप ग्रुप आपका क्रिएट करूंगा जिसमें कि सभी लोग जो कि इस कोर्स में इनरोल करेंगे। एंड, एंड इसके साथ साथ एक यार आपका व्हाट्सअप ग्रुप क्रिएट किया जाएगा जिसमें कि आपका सारा इन्फॉर्मेशन ये सब मिल रहा होगा, है ना। सो चलो यार फाइनली, है ना, है ना। सो इसमें यार इनरोल करने का जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, मेक श्योर आप लोग जरूर से जरूर इनरोल करें। अगर जो यार आप चाहते हो कि आपको बेस्ट से बेस्ट कॉलेज मिले, आपके Rank के बेसिस पे जो सबसे बेस्ट कॉलेज हो, सबसे बेस्ट ब्रांच हो, वो आपको मिल सके, तो इसमें यार इनरोल करने का जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप लोग मेक श्योर चेकआउट करें एंड वहां पे जाकर के इनरोल कर सकते हो, है ना। सो चलो यार फाइनली इस वीडियो के मेन टॉपिक को हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो जो सर देखो जिस तरीके से आपका JEE Mains का एग्जाम कंडक्ट करवाती है ना, जिस तरीके से एनटीए एक अथॉरिटी है, उसी तरीके से JoSAA एक अथॉरिटी है जिसका यार काम है कि आपका IIT, NIT, IIIT, GFTI college इस JoSAA Counselling में पार्टिसिपेट कर रही होती है। एंड JoSAA Counselling के थ्रू आपको जो है IIT, NIT, IIIT, GFTI and बहुत सारे स्टेट गवर्नमेंट कॉलेज होते हैं जो कि पार्टिसिपेट करते हैं। एंड इन सभी कॉलेजेस में आपको बीटेक, बीआर्क, बी प्लानिंग में आपका Admission हो रहा होता है। ऐसा नहीं है कि आपका मतलब कि रिजल्ट निकला तो रिजल्ट को लेकर के आप लोग जाओगे किसी एनआईटी कॉलेज में, सर मेरा Admission कर दीजिए, है ना, इस तरीके से नहीं होता है। बहुत सारे स्टूडेंट पूछ रहे थे, बहुत सारे स्टूडेंट को तो पता ही नहीं रहता कि आखिरकार JoSAA Counselling क्या होता है ना।
तो इसमें हमारे जो है कंट्री में टोटल 23 आईआईटी कॉलेज है, 31 एनआईटी कॉलेज है, 33 जीएफटीआई कॉलेज है एंड 26 ट्रिपल आईटी कॉलेज है ना। तो अब यार बात आती है कि आखिरकार कब से हमारा JoSAA 2023 का Counselling स्टार्ट होगा, कब से जो है आईआईटी में आईआईटी एनआईटी ट्रिपल आईटी कॉलेज में एडमिशन ये सब स्टार्ट होगा, है ना। क्योंकि यार आपका रिजल्ट तो फाइनली JEE mains का जो है फाइनली डिक्लेयर हो गया है। तो आपको यार देखो मैं बता देना चाहता हूँ, जिसको मिस बेसिक कुछ भी नहीं पता है तो आपको मैं बताना चाहूँगा कि आफ्टर जेई एडवांस के रिजल्ट के बाद जो है आपका JoSAA Counselling 2023 आपका स्टार्ट होगा। क्योंकि यार आपको जैसा कि मैंने बताया कि JoSAA में जो है आईआईटी कॉलेज भी पार्टिसिपेट करते हैं। आपको यार पता है कि आईआईटी में एडमिशन आईआईटी जेई एडवांस के मार्क्स के बेसिस पे या आईआईटी जेई एडवांस के Rank के बेसिस पे होता है ना। तो आपका जेई एडवांस की अगर जो बात करूँ तो जेई एडवांस का जो है आपका 2023 का 30 अप्रैल से स्टार्ट होकर के रजिस्ट्रेशन सेवेंथ ऑफ मई तक चला था एंड एग्जाम जो है आपका 4 जून को होने वाला है। रिजल्ट की अगर जो बात करूँ तो 18 जून को आपका जेई एडवांस 2023 का रिजल्ट आएगा। उसके बाद फिर यार बात करूँ प्रीवियस ईयर का ट्रेंड को अगर जो देख करके बात करूँ तो 18 जून का रिजल्ट आने के बाद उसके जस्ट नेक्स्ट डे से ही प्रीवियस 2-3 सालों का रिकॉर्ड देखें तो जिस बार तो जिस दिन आपका जेई एडवांस का रिजल्ट आता है उसके नेक्स्ट डे से ही आपका JoSAA Counselling स्टार्ट हो जाता है ना। तो 18 जून को रिजल्ट आएगा, 19 या तो फिर 20 जून से जो है आपका JoSAA Counselling आपका स्टार्ट हो जाएगा, है ना। इसमें जो है बहुत सारा प्रोसेस होता है। सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होता है, आपको डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करना होता है, डॉक्यूमेंट्स का वेरिफिकेशन होता है, है ना, Choice Filling ये सब करना होता है। उसके बाद फिर चॉइस का अलॉटमेंट, आपको कॉलेज अलॉटमेंट होता है, फ्रीज फ्लॉट ये सब, चॉइस को लॉक ये सब करना होता है। डिफरेंट डिफरेंट बहुत सारे प्रोसीजर होते हैं इसमें। तो आपको ये सबसे रिलेटेड एडमिशन तक, मतलब कि JoSAA Counselling में रजिस्ट्रेशन से लेकर के एडमिशन तक बहुत सारे प्रोसेस होते हैं ना। तो ये सबसे रिलेटेड यार बाकी जो है डिटेल में वीडियो मेरे चैनल पे आते रहेंगे। सो मेक श्योर चैनल पे आप लोग नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। टिल एडमिशन कॉलेज एडमिशन तक सारा वीडियोज आपको मिलता रहेगा, है ना। एंड आप लोग यार मेक श्योर इस Counselling में आप लोग जरूर से जरूर ज्वाइन कर लो। अगर जो आप चाहते हो कि हाँ आपके Rank के बेसिस पे सबसे बेस्ट से बेस्ट कॉलेज मिल सके तो इसके लिए जो आप इस Counselling में ज्वाइन कर सकते हो। एंड व्हाट्सअप ग्रुप का लिंक जो मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, व्हाट्सअप ग्रुप में भी आप ज्वाइन कर सकते हो, है ना। सो बाकी बस यार इस वीडियो में इतना ही, बाकी मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट न्यू अपडेट के साथ। So thank you very much and wish you all the best. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।